शोशल मीडिया यूट के यूटूबर और ब्लॉकर रहे दाने जहन का निधन 20 दिसंबर की रात को हुआ जिहां उनके कार का एक्सिडेंट हुआ जिसके बाद उनका निधन हो गया अलगातार अब दाने जहन के खबरों के साथ जुड़ी तमाम अलग अलग जानकारियां आ रही है जिसमें कभी उनके परिवार वालों के साथ जुड़ी जानकारी होती है तो कभी दानिज जहन के काफी समय से चल रही उनकी चैनल और उनके इंस्टाग्राम अकाउंट्स को लेकर जानकारी आती है जहाँ इसे बीच कल जो दानिज जहन के बहुत करीब माने जा रहे थे विकास गुपता जो जिन्होंने दानिज जहन के साथ Ace of Space में भी उनके साथ नजर आए वो उसके बाद उन्होंने फैंस से अपील की कि दानिज जहन का जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उसे दुबारा से एक्टिवेट किया जाए और इसके लिए विकास गुपता ने कल एक खवर भी बताई जिसमें कहा कि जितने भी लोग चाहते हैं कि दानिज जहन का अकाउंट वापस आए वो हर अपने पोश्ट के साथ दानिज जहन की फोटो ज़रूर शेयर करें और देखते ही देखा जाए तो कहीं न कहीं अब फैन्स के जो लोग हैं जो दानिज जहन के फैन हैं वो बाकई में दानिज जहन के अकाउंट को एक्टिवेट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि दानिज जहन का जो इंस्टाग्राम अकाउंट बंद कर दिया गया है उसे प्रियांका किरिपो